स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। आप लोगों के कई दिनों से मैसेज आ रहे हैं, बहुत ज्यादा मैसेज आ रहे हैं कि सर BCom पार्ट वन में, b.com 1st year में कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं उनके नाम बता दीजिए। तो, अ, b.com 1st year में जो स्टूडेंट्स एंट्री करते हैं उनको नहीं पता होता है कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स उनको पढ़ने हैं। और ये जो सब्जेक्ट्स हैं ये यूनिवर्सिटी वाइज होते हैं, लेकिन फिर भी हर इंडिया की हर यूनिवर्सिटी में जो सब्जेक्ट्स हैं वो कॉमन हैं। मैं उनके नाम बताता हूं। पहले नंबर पे कोई भी यूनिवर्सिटी क्या हो उसमें फाइनेंशियल अकाउंटिंग, फाइनेंशियल अकाउंटिंग जिसको हिंदी में हम लोग कहते हैं वित्तीय लेखांकन, ओके, ये एक ऐसा विषय है जो हर यूनिवर्सिटी में है, चाहे आप BCom करो चाहे BCom ऑनर्स करो, ये पेपर आपको पढ़ना ही पढ़ना है। और ये जो पेपर है वो न्यूमेरिकल सब्जेक्ट का है, ओके। और दूसरा जो पेपर है वो भी न्यूमेरिकल का है, वो पेपर होता है, आ, बिजनेस स्टेटिस्टिक्स, ओके। और कुछ यूनिवर्सिटी हैं, आ, इसको हम कहते हैं व्यावसायिक सांख्यिकी, ओके। और इसकी जगह पे मैं स्टार बना देता हूं। कुछ यूनिवर्सिटी में क्या है, इसकी जगह पे बिजनेस मैथ एंड स्टेटिस्टिक्स है। ये दो पेपर होते हैं न्यूमेरिकल के, ये भी जो पेपर है वो न्यूमेरिकल का है। इसके बाद जितने भी पेपर होते हैं वो सब थ्योरी के होते हैं। और कौन-कौन से होते हैं, तीसरे नंबर पे आ जाओ, हर यूनिवर्सिटी में लगभग लगभग में मिलेगा business management, okay, business management जिसे हम कहते हैं व्यवसाय प्रबंध। ये थ्योरी का पेपर होता है, थ्योरी के लिए होता है। चौथे नंबर पे बिजनेस कम्युनिकेशन का पेपर होता है जिसको हम लोग कहते हैं व्यावसायिक संचार। ये भी थ्योरी का पेपर है, ये भी थ्योरी का है। न्यूमेरिकल के बस ऊपर वाले ही दो थे, बाकी ये जो चार पेपर हैं ये हर यूनिवर्सिटी ने लगभग में रखे ही रखे हैं। और जो पांचवा विषय है वह है बिजनेस इकोनॉमिक्स, जिसको हम व्यावसायिक अर्थशास्त्र कहते हैं। BCom में इसके न्यूमेरिकल नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है। कोई एक आध कर्व वगैरह पूछ लिया तो पूछ लिया, छोटा मोटा कहीं पर आ, कोई फॉर्मूला लगवा के पूछ लिया तो पूछ लिया, वैसे नहीं होता है। और बिजनेस, आ, इसके अलावा आ, कुछ यूनिवर्सिटियां ऐसी हैं जिन्होंने, आ, इनके साथ साथ में, आ, जो कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में बिजनेस रेगुलेटरी, फ्रेमवर्क को रखा हुआ है। ओके, अब यहाँ से जो सब्जेक्ट्स हैं वो थोड़े चेंज होते हैं। देखिए जो सेमेस्टर वाइज हैं उनमें सब्जेक्ट जो पहली वर्ष होती है ये सब होते ही होते हैं, और यहाँ से कुछ ऐसी यूनिवर्सिटियाँ हैं जिन्होंने इसको रखा है और कुछ यूनिवर्सिटियों ने नहीं रखा है। उत्तर प्रदेश की बात करेंगे तो उसमें सब सेमेस्टर वाइज है, तो फर्स्ट सेमेस्टर और से, जो सेकंड सेमेस्टर है उसके जो सब्जेक्ट्स हैं वो हैं इन्हीं में से, लेकिन थोड़े से अलग अलग हैं। और वहीं पर आप मध्य प्रदेश की यूनिवर्सिटी में आ जाएंगे, छत्तीसगढ़ की यूनिवर्सिटी में आ जाएंगे, जो हरियाणा है वहाँ की यूनिवर्सिटियों में आ जाएंगे, उत्तराखंड की यूनिवर्सिटियों में आ जाएंगे, तो उनमें क्या है कि थोड़ा थोड़ा सा जो सब्जेक्ट्स हैं एक दो आगे पीछे होने के साथ साथ में इनके साथ में उन्होंने कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में हिंदी को भी रखा हुआ है, इंग्लिश को भी रखा हुआ है। ओके, ये फाउंडेशन कोर्स के नाम से इन्होंने रखा हुआ है, और इसके साथ साथ में कंप्यूटर एप्लीकेशन को भी या elementary of computer application education को रखा हुआ है। और ये चार चीज़ें जो राजस्थान है उसकी यूनिवर्सिटियों में है। ओके, तो यहाँ पर आपकी जो यूनिवर्सिटी है उसके अकॉर्डिंग जब आप कमेंट करोगे तुरंत हम आपको बताएंगे कि आपकी यूनिवर्सिटी में ये सब चीज़ें हैं। अब हम आपको बताएं हमारे चैनल पे ये सारे जो सब्जेक्ट्स हैं वो बहुत अच्छे से कवर होते हैं, और इनमें भी जो कवर करने का हमारा मुख्य रूप से तरीका है वह है, सबसे पहले हम आपका सिलेबस आपके लिए प्रोवाइड कराते हैं, और जिसमें बहुत ही इजी लैंग्वेज में हम आपके लिए पीडीएफ नोट्स देते हैं, जो इंपॉर्टेंट हैं क्वेश्चंस वो आपके लिए प्रोवाइड कराते हैं। इसके साथ साथ में मॉडल पेपर आपको देंगे, फिर इन सब की लाइव क्लास, और अगर लाइव नहीं देख पाओगे तो उसका बन जाता है रिकॉर्डेड क्लास। और इन सब चीज़ों के साथ में जब आपकी तैयारी एक विधिवत तरीके से होती है तो समझ में तो सब आता ही आता है, और उसके साथ साथ में जो मार्किंग है वो बहुत अच्छी आती है। क्योंकि लास्ट ईयर भी जो लोग जुड़े हुए थे आ, उनकी जो परसेंटेज है बहुत अच्छी आई जब रिजल्ट आया। हमारे यहाँ पर एक आ, सबसे बड़ी बात यह है कि कोई बच्चा फेल नहीं होता है। क्यों? जब हम टू द पॉइंट पढ़ाएंगे, अच्छे से पढ़ाएंगे, पूरी जिम्मेदारी लेकर के पढ़ाते हैं, तो ये सारी चीज़ें सब छूट जाती हैं। तो आप लोग अगर BCom पार्ट वन में एडमिशन ले रहे हो और या ले चुके हो तो आपके लिए ये जो सब्जेक्ट्स हैं इनमें से जो मेन सब्जेक्ट्स हैं वो तो सब पढ़ने ही पढ़ने हैं, और एक दो सब्जेक्ट जो आगे पीछे यूनिवर्सिटी में स्पेशली रूप से रखा हुआ है वो भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। ओके, तो कैसा लगा ये क्लास जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।